नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं बजाज कंज्यूमर केयर लिमिटेड के बारे में। यहां पर कंपनी ने 400% का डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इसकी एक्स डेट क्या है, रिकॉर्ड डेट क्या है, डिविडेंड का पेमेंट आपको बैंक अकाउंट में कंपनी कब करने वाली है, लास्ट डेट क्या है स्टॉक को बाय करने की, और देखेंगे कंपनी के कुछ फाइनेंशियल ताकि आपको ये आइडिया लग सके इस वैल्यूएशन पे आपको इस शेयर को खरीदना भी चाहिए कि नहीं। तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और स्टार्ट करते हैं बेसिक चीजों से। तो दोस्तों यहाँ पर बजाज कंज्यूमर केयर लिमिटेड ने चार रुपए प्रति शेयर का इंटरिम डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है। करंट स्टॉक की प्राइस एक सौ अट्ठासी रुपए का अराउंड चल रही है। अगर आप रिकॉर्ड डेट देखेंगे तो कंपनी ने बारह फरवरी दो हज़ार बाईस कंपनी ने इसकी रिकॉर्ड डेट रखी है। तो इस तरह से इसकी जो एक्स डेट हो जाएगी वो हो जाएगी दस फरवरी दो हज़ार बाईस की। तो आपको ये स्टॉक बाय करना है नौ फरवरी दो हज़ार बाईस या फिर उससे पहले। अगर आप नौ फरवरी दो हज़ार बाईस या फिर उससे पहले इस स्टॉक को बाय करते हैं तो आप चार रुपए प्रति शेयर डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अगर आप इसको दस तारीख या दस तारीख के बाद बाय करते हैं, यानी कि अगर कुछ लोग सोचते हैं कि एक्स डिविडेंड डेट के दिन बाय करेंगे, यानी कि दस तारीख को बाय करेंगे, तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। अब अगर आप एक एग्जिस्टिंग share holder हैं जिनके पास ये शेयर पहले से आपके डीमेट अकाउंट में है तो आपको डिविडेंड मिलेगा, आपको इसे होल्ड रखना है। अब बहुत सारे लोगों का सवाल आता है कि इसे बेचना कब है, तो आप दस फरवरी दस फरवरी के बाद कभी भी इसे बेच सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा दस फरवरी यानी कि एक्स डिविडेंड डेट के दिन स्टॉक की प्राइस एडजस्ट हो जाएगी चार रुपए से। यानी कि अगर सपोज करो नौ तारीख को जो क्लोजिंग होती है वो एक सौ नब्बे रुपए पे होती है, या फिर दो सौ रुपए राउंड फिगर लेते हैं कि दो सौ रुपए पे होती है, तो दस तारीख को जब मार्केट ओपन होगा तो दो सौ रुपए में से चार रुपए कम होकर यानी कि वन नाइनटी सिक्स रुपीज में वो ओपन होगा, यानी कि चार रुपए वो प्राइस एडजस्ट हो जाएगी। याद रखिएगा चाहे बोनस हो, स्टॉक स्प्लिट हो या फिर डिविडेंड हो, सभी में स्टॉक की प्राइस एडजस्ट होती है। ठीक है, अब बात कर ले एक्चुअल पेमेंट की, तो 28 फरवरी 2022 या फिर उससे पहले कंपनी आपके बैंक अकाउंट में डिविडेंड का पेमेंट कर देगी। अब बात करते हैं कुछ फाइनेंशियल्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो हज़ार सात सौ चौंसठ करोड़ का मार्केट कैप है, स्टॉक का पी 14.5 है जबकि इंडस्ट्री का पी 33 है। तो यहाँ पर एक चीज देख सकते हैं कि इंडस्ट्री पी से काफी कम पी पे ट्रेड कर रहा है। इसके साथ साथ बात करें बुक वैल्यू की तो 55.5 है, स्टॉक जो है वो करंट प्राइस 188 के अराउंड है। यहाँ पर बात करें डिविडेंड यील्ड की तो 5.33% की डिविडेंड यील्ड है जो काफी बेहतर है। बात करें रिजर्व्स की तो कंपनी के पास 805 करोड़ का रिजर्व पड़ा हुआ है, फ्री कैश फ्लो 236 करोड़ का है। यहाँ पर रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 30.2 है और यहाँ पर बात करें ऑपरेटिंग मार्जिन की तो 22.3% का है। तो आप देखिए return on capital employed, return on equity, operating margin काफी बेहतरीन है कंपनी के। प्रमोटर की होल्डिंग 38% है, कोई भी शेयर गिरवी नहीं रख रखा है। डेट बिल्कुल भी नहीं है कंपनी के पास, इससे पहले 20 करोड़ का डेट था जिसको कंपनी ने जीरो कर दिया है। बात करें नेट प्रॉफिट की तो 224 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है और सेल्स की ग्रोथ जो तीन साल की बात करें तो 3.30% के हिसाब से बढ़ रही है। अब अगर आपने डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन नहीं कराया है इसके लिए तो आप डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा। अब मैं बात करता हूं उन पैरामीटर्स की जिसको देखने के बाद आप ये डिसाइड कर पाएंगे कि क्या चार रुपए प्रति शेयर के लिए इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं।
तो दोस्तों ये आ गए हम टिकर टेप की वेबसाइट पे और टिकर टेप की वेबसाइट का ये प्रो वर्जन है। अगर आपको देखना है तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिलेगा, चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं करंट प्राइस है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से कम है, तो ये बहुत अच्छी बात है कि इंट्रिंसिक वैल्यू से करंट प्राइस जो है वो कम चल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो बैंक की जो एफडी होती है उससे काफी अच्छा रिटर्न आपको इस पे मिल रहा है। डिविडेंड कंपनी काफी अच्छा दे रही है। एंट्री के लिए बहुत अच्छा पॉइंट है, कोई भी रेड फ्लैग नहीं है। इसके साथ अगर मैं प्रो में बताऊं आपको तो डिफॉल्ट की प्रायोरिटी ना के बराबर है, क्वालिटी चेक्स काफी अच्छे हैं, ग्रोथ का स्कोर काफी अच्छा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारी चीज काफी अच्छी दिखाई दे रही है। लेकिन बाकी बात कर लेते हैं हम कुछ फाइनेंशियल्स की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2018 से अगर 2021 की बात करें तो जो रेवेन्यू है वो आठ सौ बावन करोड़ से 935 करोड़, 935 से फिर एक बार आठ सौ बयासी करोड़ हुआ, वापस से 956 करोड़ हुआ 2021 में। प्रॉफिट की अगर बात करते हैं तो 211 करोड़ से 221 और फिर एक सौ चौरासी और अब 223 करोड़। तो यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो बढ़ा है। 2020 से 2021 की बात करें तो प्रॉफिट भी बढ़ा है और इसके साथ साथ रेवेन्यू भी इंक्रीज हुआ है। अब अगर मैं आपको चार्ट पैटर्न दिखाऊं तो एक इंटरेस्टिंग सी चीज आपको पता चलेगी कि यहाँ पर एक साल का अगर आप चार्ट पैटर्न देख रहे हैं तो मैक्सिमम ये गया था 324 पे और अभी 177 का लो इसने बनाया है। अगर बात करें पाँच साल की तो यहाँ 525 का था हाई और लो जो बनाया था वो एक सौ सोलह रुपये पचपन पैसे का बनाया था। तो ये आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी डाउन हुआ है। और अगर यहाँ पर अगर आप इनके प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो प्रोडक्ट की कैटेगरी में आप देख सकते हैं बजाज आलमंड हेयर ऑयल है, बजाज आंवला हेयर ऑयल है, बजाज ब्राह्मी है। तो ये बेसिकली इनके प्रोडक्ट्स हैं। कंप्लीट ब्रांड को देखना था आप यहाँ सी ऑल ब्रांड्स पे क्लिक कीजिएगा तो आपको सारे जो ब्रांड है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। तो ज़्यादातर अगर आप देखो तो इसमें दो बहुत ज़्यादा बिकने वाले हेयर ऑयल हैं, बजाज आलमंड हेयर ऑयल और बजाज आंवला हेयर ऑयल। लेकिन इसके अलावा भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर नो डाउट सारी चीज़ें हमने जो देखी थी इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट में हमें ये बहुत अच्छा दिखाई देता है। तो यहाँ पर फाइनेंशियली तो कंपनी स्ट्रांग नजर आती है, लेकिन चार्ट पैटर्न थोड़े से अच्छा नजर नहीं आता है। तो लॉन्ग टर्म पे जो प्राइस की अपसाइड जो एनालिस्ट सजेस्ट करते हैं वो लगभग अट्ठावन परसेंट से ऊपर की है। तो आपके क्या ख्याल है इसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्या सिर्फ चार रुपए के डिविडेंड के लिए, ये बात अलग है कि एक सौ अट्ठासी रुपए का अराउंड ये स्टॉक चल रहा है, लेकिन क्या चार रुपए के डिविडेंड के लिए आपको इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपके कमेंट से दूसरे लोगों को भी हेल्प मिलती है और इसके साथ साथ आप अपना ड्यू डिलीजेंस लगाइए, देखिए कि इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना भी है कि नहीं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।